इसमें तो कोई दो राए नहीं है कि भाजपा और कॉंग्रेस, अरविन केजरिवाल जी और आम आदमी पार्टी की सरकार द्वारा लिये गए हर जनित के कारे का जमकर विरोध करते हैं परन्तु जिस प्रकार से भाजपा और कॉंग्रेस ने CCTV कैमरा की योजना का कटर विरोध करा ये अपने आपने कचंबे की बात थी उन्होंने इस CCTV कैमरा का विरोध क्यों करा? CCTV कैमरा लगने से तो दिल्ली की महिलाओं की सुरक्षा बढ़ेगी दिल्ली में कानून व्यवस्ता बहतर होगी और अपराथ कहीं न कहीं थम जाएगा महिलाओं की सुरक्षा पर अपराथ थमने पर किसी को कैसे आपक्ति हो सकती है परन्तु फिर भी भाजपा और कॉंग्रेस ने जम कर इसका विरोध करा यह अपने आप में गचंबे की बात दी परन्तु अब एक भाजपा के नेता ने हमसे मिलकर यह जानकारी दी और इस पूरे विवात पर रोश्नी डाली और यह बताया कि मानिनी उपराज जेपाल को यह express instructions यानि कि यह निर्देश जारी करे गए है भाजपा द्वारा और केंद सरकार में बैठी भाजपा द्वारा कि यदि CCTV कैमरा हर गली महले नुकर पे दिल्ली में लग गए तो भाजपा और कॉंग्रेस चुनाव से पहले शराब और पैसा नहीं बाट पाएंगी उनकी ये राजनीतिक दुकानों पर ताला लग जाएगा और कहीं न कहीं शराब और पैसे माटने का काम जो भाजपा और कॉंग्रेस चुनाव से पहले करती हैं वोट बटोरने के एक प्रकार से इल्लीगल काम करती हैं उस पर रोक लग जाएगी और उनके वो काले कारणामें वो काली कर्टूतें सीसी टीवी कैमरा में कैद हो जाएगी इससे डर कर इससे भाईबीत होकर भाजपा ने मानिडियो पराज जपाल को ये निर्देश जारी करे हैं कि किसी भी सूरत में दिल्ली में सीसी टीवी कैमरा ना लग पाएगी हम भी ये सोच रहे थे कि कैसे कोई भी वेक्ति कोई भी राइट मैंडिड आदमी सीसी टीवी कैमरा लगने का इतना वरियोध कर सकता है जिससे महिलाओं की सुरक्षा बहतर होगी कानून वेवस्ता बहतर होगी पर आज इस पश्ट हो गया कि भाजपा और कॉंग्रेस को ये डर है कि वे जो चुनाफ से पहले दारू और पैसा बाणते हैं वोटर्स में दारू और पैसा बाणते हैं उनके वो काले कारनामों पर रोक लग जाएगी और यदि वे काले कारनामे करेंगे तो वो सीसी टीव कैमरा में क्याइद हो जाएगे